ये नज़ारा क्लाउडिया दुअर्ते अगोस्टिनियो का दिल तोड़ता है। उन्हें याद है कि पुर्तगाल के अटलांटिक तट पर सब कितना हरा भरा हुआ करता था, लेकिन जब से जंगलों में आग लगी है, चीड़ के ये पेड़ बर्बाद हो गए हैं।
It makes me very sad to see such um, an amazing place that was uh, destroyed by the fires.
इस सुंदर जगह को ऐसे बर्बाद हुआ देखना दुखद है। ये इस बात की निशानी बन गया है कि कुछ नहीं किया गया तो ऐसा अब अक्सर होगा, सिर्फ यहाँ नहीं, हमारी धरती पर हर जगह।
And this is, this is very symbolic because it means that uh, it will keep happening. If nothing is done, this will keep happening in uh, other places from, from our planet, and we should fight to change that.
हमें अब इसके खिलाफ लड़ना ही है।
पुर्तगाल में ऐसी आग बार बार भड़क रही है। साल 2017 में देश ने अब तक की सबसे खतरनाक जंगल की आग को झेला था। इसमें 110 लोग मारे गए थे और बहुत से गंभीर रूप से घायल हुए थे। यहाँ गर्मियाँ पहले से ज़्यादा सूखी और गर्म हो रही हैं तो आग का खतरा भी लगातार बढ़ रहा है। क्लाउडिया इसके लिए जलवायु परिवर्तन को जिम्मेदार मानती हैं। जब विरोध प्रदर्शनों से कोई हल नहीं निकला तो 21 साल की इस नर्सिंग छात्रा ने करीब आधे यूरोप को यूरोपीय मानव अधिकार अदालत में एक कानूनी लड़ाई में खींच लिया।
I'm taking this case against 33 countries because one day I want to be in a world that's healthy and with no danger.
मैं 33 देशों के खिलाफ लड़ रही हूँ क्योंकि मुझे ऐसी दुनिया चाहिए जो स्वस्थ हो, जहाँ कोई खतरा ना हो।
क्लाउडिया के साथी हैं उसके भाई बहन और तीन दोस्त। भाई मार्टिन 18 साल का है और उसे अस्थमा है। ये लोग कहते हैं कि बढ़ती गर्मी और जंगल की आग की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोग बीमार पड़ रहे हैं।
With climate change, breathing problems will just get worse, and people like me won't get better.
जलवायु परिवर्तन से सांस लेने में दिक्कत की शिकायतें बढ़ेंगी। मेरे जैसे लोगों के हालात बदतर होते जाएँगे।
Just it's get, it will get worse and worse.
क्लाउडिया के माता पिता भी इस कानूनी लड़ाई में उनके साथ हैं। उनकी माँ जर्मनी में पली बढ़ी हैं और भविष्य को लेकर अपने बच्चों की चिंताओं को समझती हैं।
Mariana?
इसलिए वो खुश हैं कि स्ट्रासबुर्ग के जजों ने केस को तुरंत सुनने का फैसला किया है।
Ich habe ein kleines Kind, die ist gerade neun Jahre alt.
मेरी एक छोटी बच्ची है, नौ साल की है।
Und wie wird ihr Leben?
उसकी ज़िंदगी कैसी होगी?
Also, und da fühle ich mich ein bisschen schuldig, weil ich habe überhaupt nichts gemacht, also beigetragen da.
उसके लिए बुरा लगता है। मैंने इसे लेकर कुछ नहीं किया। इस संकट में मेरा कोई योगदान नहीं है।
Und ich habe auch nicht darüber nachgedacht und weniger noch da, dafür gekämpft, wie es meine Kinder jetzt machen.
लेकिन मैंने इसके बारे में सोचा भी नहीं और ना ही इसके खिलाफ लड़ी, जैसे मेरे बच्चे कर रहे हैं। मुझे इस पर दुख होता है।
Und ja, da fühle ich mich ein bisschen schuldig.
क्लाउडिया पिछली पीढ़ियों को दोषी नहीं मानती, क्योंकि उन्हें तो पूरी तरह पता ही नहीं था, लेकिन वो मानती हैं कि जो जलवायु परिवर्तन को अब नकारते हैं, वो खुद को मूर्ख बना रहे हैं।
When people don't believe in climate change, um, I think that those people are the ones who feel more guilty because they don't want to believe it because it hurts.
मुझे लगता है कि जलवायु परिवर्तन में यकीन ना करने वाले खुद को ज़्यादा दोषी महसूस करते हैं। वे इस पर विश्वास ही नहीं करना चाहते। हम अपनी धरती के साथ जो कर रहे हैं उसे मान लेने से वाकई दिल दुखता है।
It hurts a lot to think what are we doing to our planet?
Respond now.
आयरिश मानवाधिकार संगठन ग्लोबल लीगल एक्शन नेटवर्क ऐसे कानूनी मामलों में विशेषज्ञता रखता है।
So the countries have until the 27th of May, that's their new deadline to respond with court.
वकील जेरी लिस्टन और उनकी टीम की रणनीति थोड़ी खतरों से भरी है। यूरोपीय मानवाधिकार अदालत ऐसे मामलों को राष्ट्रीय अदालतों को सौंप सकती है, लेकिन जजों ने इन किशोरों की शिकायत स्वीकार कर ली है।
So, um, by failing to adopt
अगर सरकारें दिशा निर्देशों का पालन नहीं करती हैं और ऐसे तबाही भरे नतीजों से बचने के लिए उत्सर्जन को नहीं घटाती हैं तो इसका मतलब है कि वे आबादी के एक हिस्से के साथ भेदभाव कर रही हैं।
emissions reductions and policies that are needed to avoid these catastrophic consequences, governments are effectively discriminating uh, on the basis of age. They are placing a
तब वे युवाओं के भविष्य और उनके घरों को खतरे में डाल रही हैं।
young generations greater risk of future harm.
अदालत का फैसला कब आएगा, अभी तो इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन जब फैसला आएगा तो क्या उससे कुछ बदलेगा? अभी तो 33 देश क्लाउडिया और उनके साथियों की कार्रवाई को सही नहीं मानते।